नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे। और भारत ने Scotland को यहाँ पे बहुत बड़े अंतर से आज मैच हरा दिया है और नेट रन रेट के मामले में अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड को भी पीछे छोड़ दिया है। भले ही इनके पॉइंट्स कम हैं, लेकिन नेट रन रेट जो है अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड से काफ़ी अच्छा कर लिया। भारत ने आज Scotland को इक्यासी गेंदें शेष रहते हुए आठ विकेट से मात दी। ICC T20 World Cup में आज भारत और Scotland की टीम आमने सामने थी और ये मैच दुबई के मैदान में खेला गया था। इस करो या मरो मुकाबले में भारत ने एक और बार यहाँ पे Scotland को बहुत बड़े अंतर से यहाँ पे मैच हरा दिया है। भारत ने सुपर ट्वेल्व के अपने चौथे मैच में Scotland को आठ विकेट से यहाँ पे हरा दिया। इस जीत के साथ टीम इंडिया अंक तालिका में तीसरे स्थान पर पहुंच गई है। अब सभी भारतीय फैंस की नजरें अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच सात नवंबर को होने वाले मैच पर टिकी है। टीम इंडिया के कप्तान को बर्थडे के दिन जीत का तोहफा मिला है। आज भारत के लिए सब कुछ अच्छा हुआ। बर्थडे के दिन विराट का साथ सिक्के ने भी दिया। उन्होंने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला लिया। इसके बाद भारतीय गेंदबाजी शानदार रही। रविंद्र जडेजा, मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, रविचंद्रन अश्विन ने मिलकर Scotland को पचासी रन पर समेट दिया। भारत की ओर से रविंद्र जडेजा और मोहम्मद शमी ने सबसे ज्यादा तीन तीन विकेट लिए। वहीं जसप्रीत बुमराह को दो और रविचंद्रन अश्विन को एक विकेट मिला। भारत को अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड के नेट रन रेट से ऊपर जाने के लिए तैंतालीस गेंदों पर मैच जीतने की जरूरत थी, लेकिन रोहित और राहुल की ओपनिंग जोड़ी ने पहले ही चार दशमलव छह ओवर में सत्तर रन जोड़ डाले। इसके बाद विराट और सूर्यकुमार ने सिर्फ छह दशमलव तीन ओवर में उनचालीस गेंदों में ही लक्ष्य हासिल कर लिया, यानी भारत के इक्यासी गेंद शेष रहते मुकाबले को जीत लिया। इस जीत के साथ टीम इंडिया का run rate plus one point six one nine हो गया है। लगातार जो दो जीत के साथ टीम इंडिया के चार मैचों के बाद चार अंक हो गए हैं। अंक तालिका में टीम तीसरे नंबर पर पहुंच गई है। वहीं पाकिस्तान चार मैच में आठ अंक और plus one point zero six five net run rate के साथ टॉप पर है। न्यूजीलैंड का रन रेट के मामले में पीछे है, लेकिन अंक के मामले में भारत से आगे है। कीवी टीम के चारों मैच में बाद छह अंक हैं, उसका net run rate plus one point two seven seven है। वहीं भारत तीसरे स्थान पर है। Afghanistan plus one point four eight one के नेट रन रेट के और चार अंक के साथ चौथे स्थान पर है। अफगानिस्तान को सात नवंबर को न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच खेलना है। अगर अफगानिस्तान की टीम यह मैच जीतती है तो भारतीय टीम की Semifinal में पहुंचने के चांसेस बढ़ जाएंगे। भारतीय फैंस को यह उम्मीद करनी होगी कि अफगानिस्तान बड़े अंतर से ना जीते। इसके बाद भारत को नामीबिया से आठ नवंबर को मुकाबला खेलना है। अफगानिस्तान न्यूजीलैंड के मैच से सारे समीकरण भारतीय खिलाड़ी के सामने होंगे। उन्हें पता होगा कि कितने रन या विकेट से भारत को मैच जीतना है। भारत ने यह मैच जीता तो Semifinal के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। नमस्कार।